नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के विरोध में छात्रों ने निकाला आक्रोश मार्च। Hemant सरकार की नई नियोजन नीति को लेकर छात्रों का गुस्सा कम नहीं हो रहा है। शनिवार को छात्रों ने Ranchi में सीएम का पुतला जलाकर विरोध प्रदर्शन किया। बता दें, राज्य में साठ चालीस नियोजन नीति के खिलाफ छात्रों का आंदोलन जारी है। विधानसभा घेराव के दौरान तेईस मार्च को हुए लाठीचार्ज के विरोध में नाराज छात्रों ने शनिवार को मुख्यमंत्री का पुतला दहन किया। मोराबादी में बड़ी संख्या में जमा हुए छात्रों ने इस दौरान न केवल पुतला दहन किया, बल्कि सरकार विरोधी नारे भी लगाए। नाराज छात्र सरकार पर आरोप लगाते हुए इस नियोजन नीति के वापस होने तक आंदोलन जारी रखने की घोषणा की है। छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि झारखंडी छात्रों के द्वारा फिजिकल और डिजिटल आंदोलन चलाए जाने से सरकार बौखलाई हुई है। इस सरकार का बाहरी प्रेम अब खुलकर सामने आ गया है। विधानसभा महाघेराव के दौरान पुलिस द्वारा निहत्थे छात्रों पर की गई कार्रवाई जो बताती है कि सरकार क्या चाह रही है। झारखंडी छात्रों पर पुलिस के द्वारा जहरीली गैस के गोले, पत्थर फेंके गए, एयर फायरिंग किया गया, आंसू गैस के गोले, पत्थर फेंके गए, वहीं गैस के गोले दागे गए और जाति सूचक गाली भी दिया गया। इस घटना में कई छात्र जख्मी हुए हैं, जिनका इलाज अस्पताल में चल रहा है, जिससे राज्य भर के छात्रों में आक्रोश है। कोरोना इन्फ्लुएंजा के बढ़ते मामले पर केंद्र सरकार अलर्ट। देश भर में कोरोना के बढ़ते मामले को लेकर केंद्र सरकार अलर्ट पर है। पूरे देश भर में कोरोना के छियासी सौ एक पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय और आईसीएमआर ने राज्य के लिए संयुक्त एडवाइजरी जारी की है। जारी एडवाइजरी के मुताबिक फरवरी मध्य माह से केरल में छब्बीस पॉइंट चार प्रतिशत, महाराष्ट्र में इक्कीस पॉइंट सात प्रतिशत, गुजरात में तेरह पॉइंट नौ और कर्नाटक में आठ पॉइंट छः और तमिलनाडु में छः पॉइंट तीन प्रतिशत कोरोना के मामले बढ़े हैं। हालांकि संक्रमण से अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों और मौत की संख्या बहुत कम है। वहीं इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन और एच थ्री एन टू को लेकर भी सतर्क रहने की सलाह दी गई है। पलामू में बाघ ने ग्रामीण पर किया हमला, RIMS refer. Palamu tiger reserve में आया बाघ अब कोर इलाके में दाखिल हो गया है। यहां उसने एक व्यक्ति पर हमला किया है। बाघ के हमले से ग्रामीण घायल हो गया। वन विभाग ने घायल को उचित मुआवजा देने की बात कही है। बता दें, पलामू टाइगर रिजर्व के कोर एरिया में बाघ दाखिल हो गया है। शुक्रवार को पलामू टाइगर रिजर्व के छिपादोहर के इलाके में महुआ चुनने कुछ ग्रामीणों पर बाघ ने हमला किया था। इस हमले में एक व्यक्ति जख्मी हो गया है। शुरुआत में यह खबर सामने आई थी कि जख्मी व्यक्ति पर तेंदुआ या किसी अन्य जंगली जीव ने हमला किया, लेकिन शनिवार को पलामू टाइगर रिजर्व के अधिकारियों ने इस बात की पुष्टि की है कि हमला बाघ ने किया है। पलामू टाइगर रिजर्व के निदेशक कुमार आशुतोष ने बताया है कि पीटीआर के कोर एरिया में बाघ दाखिल हुआ है।
Jharkhand में उत्कृष्ट और मॉडल स्कूलों में बहाली पर रोक। Jharkhand के 80 उत्कृष्ट और 325 प्रखंड स्तरीय मॉडल विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना इस संबंध में जल्द ही जिलों को दिशा निर्देश भेजेगा। विद्यालयों में लगभग तीन हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। इसके लिए जिला स्तर पर प्रक्रिया शुरू की गई थी। जिलों द्वारा नियुक्ति के लिए आवेदन भी आमंत्रित किया गया था। बता दें, इस दौरान राज्य सरकार द्वारा जिला स्तरीय नियुक्ति में ईडब्ल्यूएस के आरक्षण को स्वीकृति दे दी गई। उसके बाद Jharkhand शिक्षा परियोजना ने इस नियुक्ति को रोकने का निर्णय लिया है। अगले सप्ताह नए सिरे से नियुक्ति को लेकर दिशा निर्देश जारी किया जाएगा। विद्यालयों में कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर शिक्षक की नियुक्ति होनी है। प्लस टू विद्यालय के लिए सत्ताईस हज़ार पाँच सौ व हाई स्कूल के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति माह मानदेय निर्धारित किया गया है। नौकरी की मांग को लेकर सड़क पर हैं छात्र। Jharkhand में नियोजन नीति को लेकर के उठा बवंडर फिलहाल शांत होता नहीं दिख रहा है। नियोजन नीति की मांग को लेकर के छात्र Ranchi में जुटे तो पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया और उसके बाद पूरे Jharkhand में छात्रों के विरोध सड़क पर आ गया है। साठ चालीस नई चलतों को लेकर के छात्रों ने सबसे पहले ट्विटर पर ट्रेंड किया था। उसके बाद विधानसभा में यह मामला खूब उठा था। बीजेपी के लोग प्रिंटिंग टी शर्ट पहनकर आए। वहीं सत्ता पक्ष के विरोध के बाद स्पीकर ने हस्तक्षेप किया और बीजेपी के प्रिंटिंग टी शर्ट से परहेज करने लगे। बता दें, विधानसभा में इस प्रिंटिंग टी शर्ट को लेकर के सदन की गरिमा पर बात आ गई तो बात हट गई, लेकिन छात्रों के भविष्य पर आई बात अभी भी जस की तस बनी हुई है। सीएम Hemant की जामताड़ा और dumka में खतियानी जोहार यात्रा 5 अप्रैल को। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की जिला संयोजक मंडली की बैठक शनिवार को खिजुरिया स्थित पार्टी कार्यालय में स्थानीय विधायक बसंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई। बैठक में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के 5 अप्रैल को जामताड़ा और dumka में प्रस्तावित खतियानी जोहार यात्रा की तैयारी पर चर्चा की गई। बताया गया कि खतियानी जोहार यात्रा के बाद 6 अप्रैल को सीएम dumka में आउटडोर स्टेडियम में सभा को संबोधित करेंगे। वहीं खतियानी जोहार यात्रा को लेकर कार्यक्रम की रूपरेखा पर चर्चा की गई। Jharkhand के सीएम Hemant सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा को सफल बनाने के लिए विधायक बसंत सोरेन ने कार्यकर्ताओं को कई दिशा निर्देश भी दिए। बैठक में पार्टी के सदस्य अभियान की समीक्षा की गई। ईस्ट जोन हॉकी प्रतियोगिता Jharkhand की दोनों टीम फाइनल में। ईस्ट जोन हॉकी प्रतियोगिता में शानदार प्रदर्शन करते हुए Jharkhand की महिला और पुरुष टीम ने फाइनल में जगह बना ली है। फाइनल मुकाबले में महिला टीम की भिड़ंत मिजोरम से होगी, जबकि पुरुष वर्ग में Jharkhand का मुकाबला और उड़ीसा से होगा। इस टूर्नामेंट का आयोजन हॉकी Jharkhand और जिला प्रशासन खूंटी के संयुक्त तत्वावधान में खूंटी के Astroturf hockey stadium Birsa college campus में किया जा रहा है। बता दें, सातवें दिन महिला वर्ग में तीन मैच खेले गए। पहले मैच में उड़ीसा ने बंगाल को 20-0 से हराया। वहीं उड़ीसा की सुप्रिया कुजूर को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया।
cm Hemant के हाथों 27 को बोकारो के नौ बेटियाँ समेत तेरह टॉपर होंगे सम्मानित। जैक, आईसीएसई, सीबीएसई बोर्ड परीक्षाओं में राज्य स्तर पर अपनी मेधाविता का परचम लहराने वाले जिले के आठ और Jharkhand स्टेट ओलंपियाड में सफल रहे पाँच विद्यार्थी सोमवार 27 मार्च को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के हाथों सम्मानित होंगे। खास बात यह है कि जिले के चयनित तेरह मेधावी छात्र छात्राओं में नौ बेटियाँ ही हैं। जिला शिक्षा पदाधिकारी जगन्नाथ लोहरा ने बताया है कि Ranchi के धुरवा स्थित प्रोजेक्ट भवन में 27 मार्च को सुबह 10 बजे से आयोजित एक समारोह के दौरान राज्य भर में टॉपर रहे विद्यार्थियों को एक से तीन लाख रुपए तक की परितोषित राशि चेक के माध्यम से देकर सम्मानित किया जाएगा। Jharkhand में चौंतीस सौ हेक्टेयर में प्राकृतिक खेती के लिए चौवन लाख मिले। प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने Jharkhand समेत आठ राज्यों को फंड दिया है। भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति के तहत इन आठ राज्यों को चार लाख नौ हज़ार चार सौ हेक्टेयर भूमि पर खेती के लिए पचपन सौ निन्यानवे लाख की राशि जारी की गई। बता दें, Jharkhand में चौंतीस हज़ार एक सौ हेक्टेयर भूमि पर प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने की दिशा में काम चल रहा है। इसके लिए चौवन लाख से अधिक की राशि जारी की गई है। प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए सबसे अधिक राशि केरल को दी गई है, जो उन्नीस सौ चौवन लाख रुपए है। Jharkhand में नक्सलियों का होगा अंत। Jharkhand में नक्सलियों और माओवादियों को जड़ से खत्म करने के लिए सुरक्षा बल उनके अर्थतंत्र को पूरी तरह से खत्म कर रहे हैं। इसके लिए लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसमें सुरक्षा बलों के रडार पर वे लोग भी हैं जो उग्रवादियों की किसी भी तरह से मदद करते हैं। बता दें, पिछले दो सालों में Jharkhand पुलिस और केंद्रीय एजेंसियों ने एक साथ काम कर नक्सलियों को हर मोर्चे पर मात दिया है। एक तरफ Jharkhand पुलिस ने जोरदार ऑपरेशन चलाकर नक्सलियों के लिए गढ़ माने जाने वाले इलाकों में उन्हें भागने पर मजबूर कर दिया, वहीं उनके अर्थतंत्र को भी ब्रेक डाउन कर दिया है। खसरा मुक्त होगा Jharkhand, नौ जिलों में विशेष टीकाकरण अभियान। Jharkhand सरकार ने खसरा से बचाव के लिए विशेष टीकाकरण अभियान की शुरुआत की है। खसरा से प्रभावित राज्य के नौ जिलों में बारह अप्रैल से इसका शुभारंभ किया जाएगा। इस विशेष अभियान में नौ महीने से लेकर पंद्रह वर्ष तक के पैंतालीस पॉइंट पाँच लाख से अधिक बच्चों को टीका लगाया जाएगा। बता दें, Jharkhand में वर्ष 2022 में खसरा का आउटब्रेक हुआ था, जिसके बाद अब जाकर खसरा को काबू में करने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने बड़ा फैसला किया है। स्वास्थ्य विभाग ने प्रभावित नौ जिलों में विशेष टीकाकरण अभियान की घोषणा की है। राज्य के नौ जिलों में कोडरमा, धनबाद, गिरिडीह, पाकुड़, गोड्डा, जामताड़ा, देवघर, dumka, साहेबगंज में बारह अप्रैल से विशेष टीकाकरण अभियान चलेगा।
परीक्षा में चीटिंग के टिप्स यूट्यूब चैनल पर डाले। परीक्षा में चीटिंग कैसे की जाती है, उसके क्या क्या तरीके हो सकते हैं, इसकी जानकारी देते हुए मधुपुर में मैट्रिक के एक विद्यार्थी ने अपने यूट्यूब चैनल में वीडियो जारी किए थे। इस वीडियो में उसने सारे टिप्स बताए थे कि कैसे चीटिंग करनी है और कहां-कहां चीट को छिपाना है। यह वीडियो वायरल हुआ तो वीडियो शिक्षकों तक पहुंच गया। शनिवार को मधुपुर महाविद्यालय केंद्र के हॉल नंबर आठ में वह विद्यार्थी परीक्षा दे रहा था। वायरल वीडियो एक दिन पूर्व ही महाविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर उत्तम शुक्ला के पास भी पहुंच गया था। उन्होंने परीक्षा केंद्र पर विभिन्न कक्षाओं की तलाशी शुरू की तो वह छात्र वहां मिल गया। वह उत्क्रमित plus two high school Narayanpur का छात्र है। Ranchi सहित 35 नगर निकायों का अप्रैल में होगा कार्यकाल खत्म। Jharkhand सरकार द्वारा ट्रिपल टेस्ट की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही नगर निकाय चुनाव कराने के फैसले के बाद पार्षदों ने सीएम से अवधि विस्तार की मांग की है। Ranchi सहित राज्य के 35 नगर निकायों का कार्यकाल अप्रैल में ही खत्म हो जाएगा। राज्य सरकार के द्वारा ट्रिपल टेस्ट की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही नगर निकाय चुनाव कराने का फैसला किया गया है। इस फैसले के बाद स्पष्ट हो गया है कि राज्य में फिलहाल नगर निकाय चुनाव नहीं होंगे। इस सब के बीच Ranchi नगर निकाय सहित Jharkhand के 35 नगर निकायों का कार्यकाल अगले महीने यानी अप्रैल में ही खत्म हो रहा है। ऐसे में इन नगर निकायों पर जनप्रतिनिधियों के बजाय सरकारी बबुआ का राज कायम हो जाएगा। पॉलिटिक्स में बनाना चाहते हैं करियर तो मिल रहा मौका। अगर आप पॉलिटिक्स में बनाना चाहते हैं अपना करियर तो कांग्रेस पार्टी दे रही है सुनहरा मौका। बता दें, यूथ कांग्रेस की ओर से यंग इंडिया के बोल सीजन थ्री की गई है। इसमें टैलेंट हंट में आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Jharkhand युवा कांग्रेस ने आज यंग इंडिया के बोल सीजन थ्री की लॉन्चिंग की है। कांग्रेस भवन में प्रदेश युवा कांग्रेस द्वारा आयोजित कार्यक्रम में पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय, प्रदेश महासचिव राजेश सिन्हा की उपस्थिति में इस प्रतियोगिता की लॉन्चिंग हुई है। Ranchi में Jharkhand हेल्थ केयर समिट का आयोजन। Jharkhand में स्वास्थ्य सुविधा बढ़ाने के उद्देश्य से चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पीएचडी डिपार्टमेंट के द्वारा Jharkhand हेल्थ केयर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस मौके पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने संबोधित किया। उन्होंने सबसे पहले टीबी उन्मूलन की दिशा में Jharkhand के द्वारा की गई सराहनीय प्रयास के लिए प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए गोल्ड मेडल के लिए बधाई दी। इसके अलावा उन्होंने राज्य में बेहतर स्वास्थ्य सुविधा लोगों को मिले, इसके लिए सरकार के साथ साथ सामाजिक संगठनों को भी आगे आने की अपील की है। सीसीएल मैराथन में उनतीस लाख सत्तर हजार पुरस्कार के लिए सत्तावन सौ चौदह प्रतिभागी। कोल इंडिया लिमिटेड के तत्वावधान में रविवार को कोल इंडिया मैराथन का आयोजन Ranchi में किया जा रहा है। इस मैराथन में दौड़ प्रतिस्पर्धा की चार श्रेणियां निर्धारित है। सीसीएल मैराथन के लिए कुल सत्तावन सौ चौदह लोगों ने निबंधन कराया है। इसमें एक हज़ार पैंतीस महिला और छियालीस सौ उनासी पुरुषों ने निबंधन कराया।
बता दें, फुल मैराथन में 403 पुरुष और तिरपन महिलाएँ भाग ले रही हैं। वहीं हाफ मैराथन में चार सौ बानवे पुरुष और बहत्तर महिलाएँ, 10 किलोमीटर दौड़ के लिए सोलह सौ अंठानवे पुरुष और 307 महिलाएँ, जबकि 5 किलोमीटर के लिए दो हज़ार छियासी पुरुष और 603 महिलाओं ने रजिस्ट्रेशन कराया। वहीं पूर्ण मैराथन बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर का होगा, जबकि हाफ मैराथन इक्कीस पॉइंट जीरो नौ आठ किलोमीटर का होगा। मैराथन का रोड मैप भी तैयार कर लिया गया है। राजधानी Ranchi का ओवरब्रिज ब्लॉक, जाम की वजह से लंबी लाइन। Ranchi के मेन रोड स्थित ओवरब्रिज को ब्लॉक कर दिया गया है, जिस वजह से उस मार्ग पर आवागमन ठप है। इस कारण लोगों को रेडिसन ब्लू होटल के पास वाले मार्ग का प्रयोग करना पड़ रहा है। सिंगल लेन होने और सड़क की चौड़ाई कम होने की वजह से देर रात तक जाम की स्थिति बनी रही। इस दौरान वाहनों की लंबी लाइन गई। कई लोगों को परिवर्तित मार्ग की जानकारी नहीं होने से भी काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। आज से देवघर पटना के लिए शुरू होगी विमान सेवा। देवघर एयरपोर्ट से रविवार से पटना के लिए व सोमवार से Ranchi के लिए विमान सेवा शुरू होगी। पटना से यात्री बाबा का दर्शन करने के लिए अब सीधे हवाई मार्ग से देवघर पहुंच सकेंगे। यात्रा शुरू होने के एक दिन पहले किराया करीब तीन हज़ार रुपये के आसपास पहुंच गया है। बता दें, इंडिगो की फ्लाइट छः ई उनासी चौवालीस देवघर एयरपोर्ट से दिन के ग्यारह पंद्रह बजे उड़ान भरेगी और दोपहर बारह पंद्रह पर पटना में उतरेगी। वहीं दोपहर बारह पैंतीस पटना से यह विमान उड़ान भरेगी, जो देवघर एयरपोर्ट पर दोपहर एक पैंतीस पर लैंड करेगी। गुमला के आठ कॉलेजों में खुला सीएससी। गुमला जिले से सूचीबद्ध आठ कॉलेजों में स्टूडेंट रिसोर्स सेंटर के रूप में कॉमन सर्विस सेंटर अधिष्ठापन का कार्य पूरा हो गया है। कॉलेज में ही स्थानीय स्तर पर सीएससी खुल जाने से विद्यार्थी लाभान्वित हो रहे हैं। बताते चले कि गुमला जिला में संचालित विभिन्न कॉलेजों में अध्ययनरत विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के सरकारी ऑनलाइन सेवाओं से जोड़ने के उद्देश्य से सीएससी अधिष्ठापन के लिए जिले के आठ कॉलेजों को चिन्हित किया गया है, जिसमें केओ कॉलेज गुमला शामिल है। राहुल गांधी मामले में कांग्रेस का आज सभी जिलों में सत्याग्रह कार्यक्रम। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की संसद की सदस्यता रद्द किए जाने के विरोध में कांग्रेस सड़कों पर उतर कर आंदोलन करने की तैयारी में जुट गई है। इसी कड़ी में रविवार को Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के तत्वाधान में मोराबादी स्थित बापू वाटिका में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा के समक्ष सत्याग्रह किया जाएगा। ऐसे ही सत्याग्रह कार्यक्रमों का आयोजन सभी जिलों में करने का निर्देश प्रदेश कांग्रेस ने दिया है। रामनवमी और रमजान को लेकर Ranchi पुलिस ने लोगों से की अपील। राजधानी Ranchi में रामनवमी और रमजान को लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह अलर्ट है। दोनों त्योहारों को लेकर पुलिस की नज़र सोशल मीडिया सहित कई चीज़ों पर बनी हुई है। ऐसे में Ranchi पुलिस ने लोगों के लिए गाइडलाइन जारी किया है। जारी दिशा निर्देश में Ranchi पुलिस ने लोगों से अपील की है कि इन त्यौहार के दौरान शांति व्यवस्था कायम रखने में सहयोग किया जाए और किसी की धार्मिक भावना आहत न हो, इसका भी ध्यान में रखा जाए। पुलिस ने साथ ही अपील किया है कि ऐसे किसी भी गाने का प्रयोग ना करे जिससे किसी धर्म, संप्रदाय या लोगों की धार्मिक भावना आहत हो। साथ ही गाइडलाइन में लिखा गया है कि सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वाली किसी भी तरह का फोटो, वीडियो या पोस्ट सोशल मीडिया पर शेयर नहीं करना है। उड़ीसा दौरे पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा। केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा शनिवार से उड़ीसा के जाजपुर जिला के दौरे पर हैं। शनिवार को अर्जुन मुंडा ने जाजपुर लोकसभा प्रवास योजना के तहत जाजपुर विधानसभा क्षेत्र के शक्ति केंद्र त्रिदेव विस्तारक और मंडल पंच परमेश्वर के साथ संस्कृति भवन में बैठक की। इस दौरान पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर उनके सुझावों से अवगत हुए। उन्होंने 30 मार्च तक सभी बूथ कमेटियों के गठन का निर्देश दिया है। वहीं सोशल मीडिया की भी समीक्षा करते हुए कहा है कि सभी शक्ति केंद्र के सेनापति हैं और सबसे श्रेष्ठ कार्यकर्ता हैं। बूथ जितना सशक्त होगा, मंडल उतना ही मजबूत होगा। पलामू से टीएसपीसी के पांच उग्रवादी गिरफ्तार। पलामू में पुलिस ने जिले के नावा बाजार थाना क्षेत्र के कंडा घाटी में हुई आगजनी की घटना में त्वरित कार्रवाई करते हुए प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के एरिया कमांडर सहित पांच उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, पिछले 20 मार्च को ग्राम कंडा में सत्यानंद मेहता के ईट भट्टे पर खड़े पांच ट्रैक्टरों को टीएसपीसी के उग्रवादियों ने आग के हवाले कर दिया था। इसमें से तीन ट्रैक्टर पूरी तरह से जल गए थे। घटना के बाद वादी सत्यानंद मेहता ने नावा बाजार थाना में लिखित आवेदन देकर मामला दर्ज कराया था। इसी के आधार पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। पूजा सिंघल मामले में ईडी कोर्ट में सुनवाई पूरी। पूजा सिंघल की डिस्चार्ज पिटीशन पर Ranchi स्थित प्रवर्तन निदेशालय की विशेष अदालत में शनिवार को सुनवाई हुई। खूंटी मनरेगा घोटाला से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग केस में निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की याचिका पर विशेष न्यायाधीश प्रभात शर्मा ने सुनवाई की। बता दें, बहस पूरी हो गई है, कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। बता दें कि पिछले साल की Jharkhand की तेज तरार आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को ईडी ने गिरफ्तार किया था। आरोप है कि खूंटी में मनरेगा घोटाला में उन्होंने करोड़ों रुपए की कमाई की है। Jharkhand राज्य बागवानी मिशन में गड़बड़ी। Jharkhand राज्य बागवानी मिशन में फ्रंट लाइन डेमोस्ट्रेशन के नाम पर गड़बड़ी की आशंका है। राज्य सरकार की योजना एवं वित्त विभाग ने प्रारंभिक जांच में कई बिंदुओं पर आपत्ति जताई है। विभाग को आशंका है कि इस स्कीम का संचालन तय नियमों के विपरीत किया गया है। ऑडिट टीम ने विभाग को स्थिति स्पष्ट करने को कहा है। टीम ने जांच के दौरान केस स्टडी के तौर पर कुछ स्कीम लिया है। बता दें, राजधानी Ranchi के पिस्का नगरी के एक मामले की जांच के क्रम में ऑडिट की टीम ने पाया है कि एक लाभुक को बिना जमीन के अठारह लाख पचहत्तर हज़ार रुपये की स्कीम दे दी गई। टीम ने पाया कि भोला महतो को दी गई स्कीम मार्च 2017 को पूरी हो गई थी, जबकि भोला महतो और उसकी पत्नी के नाम से जमीन 24 अगस्त 2018 में निबंधित दिखाया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें नियोजन नीति के बारे में कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.